औरंगाबाद की कहानी लोगों की जुबानी। औरंगाबाद के स्वर्ण जयंती वर्ष हो चुके हैं, 50 वर्ष पर हम इस धारावाहिक को लेकर आपके बीच हैं और आज हमारे साथ हैं बातचीत करने के लिए औरंगाबाद के सांसद माननीय सुशील सिंह जी। हम इनसे बातचीत करते हैं। इनकी जो पृष्ठभूमि रही है, इनके पिताजी भी इस औरंगाबाद के नेतृत्व करते रहे हैं, इन दूसरे परिवार का एक गार्जियनशिप है, तो जाहिर सी बात है कि औरंगाबाद की कुछ खास बातें आप इनसे सुन पाएंगे। तो औरंगाबाद का जो पिछला अतीत है और आज है, इसको आप कैसे देखते हैं?
देखिए, जब से औरंगाबाद ज़िला बना 1973 में, उसके बाद 50 वर्षों के बाद ये 50वीं वर्षगांठ है, स्वर्ण जयंती वर्ष है। 2023 में ये ज़िला काफ़ी प्रगति किया है और अभी भी प्रगति के पथ पर है। इसमें यहाँ के जनप्रतिनिधि से लेकर केंद्र की सरकार, राज्य की सरकार, सबका योगदान रहा है। अगर आप मुझसे पूछना चाहते हैं तो मैंने इस ज़िले के विकास के लिए जो प्रयास किए हैं, उसमें औरंगाबाद ज़िले में एनटीपीसी के दो दो बड़े बड़े संयंत्रों का की स्थापना, औरंगाबाद ज़िले में केंद्रीय विद्यालय की स्थापना, इसके अतिरिक्त उत्तर कोयल नहर परियोजना जो पिछले 45 वर्षों से बंद पड़ी थी, उसका काम अधूरा पड़ा था, उसको पूर्ण कराने की कार्रवाई शुरू होना और मुझे विश्वास है कि वो भी काम पूरा हो जाएगा। इसके साथ साथ औरंगाबाद ज़िले में अभी तक मेडिकल कॉलेज नहीं है। मेडिकल कॉलेज की स्थापना के लिए मैंने अपनी खुद की ज़मीन 20 एकड़ बिना किसी प्रकार के मुआवजे के, एक पैसा कंपनसेशन नहीं, हमने शपथ पत्र दिया है सरकार को कि वहाँ मेडिकल कॉलेज बनाए। तो इस प्रकार से आप देखेंगे कि औरंगाबाद 1973 में जहाँ खड़ा था, आज 2023 में सड़कों की जाल बिछ गई, गांव-गांव सड़क बन गए, पक्की सड़कें हो गई। बिजली केंद्र सरकार के और माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी के कार्यकाल में बिजली अब सब जगह उपलब्ध है, तो औरंगाबाद में भी उपलब्ध है। हर तरह से लोगों की प्रति व्यक्ति आमदनी भी बढ़ी है, लोगों की क्रय शक्ति और खर्च करने की शक्ति दोनों बढ़ी है। औरंगाबाद अन्य ज़िलों की तुलना में कहीं अच्छी स्थिति में है विकास के मामले में, पर कैपिटा इनकम के मामले में और बाकी चीज़ों के मामले में। इसमें सबका सहयोग रहा है। हाल के वर्षों में पिछले नौ दस साल का देखेंगे तो केंद्र सरकार के सहयोग से औरंगाबाद ज़िले में काफ़ी विकास के काम हुए हैं, जिसमें बिजली के क्षेत्र में क्रांति आई है। अगर आप नेशनल हाईवे की बात करेंगे तो मान्यवर अटल जी के शासनकाल में जीटी रोड का चौड़ीकरण हुआ, यह टू लेन से फोर लेन बना, ये बहुत बड़ी उपलब्धि रही। एन एच नाइन्टी एट जो N H one three nine है, इसके चौड़ीकरण, इसके फोर लेन बनने की कार्रवाई शुरू हो गई है, एक निविदा आ भी चुकी है। औरंगाबाद ज़िले को गडकरी जी की कृपा से वाराणसी कोलकाता जो सड़क बन रही है उसका भी लाभ मिलेगा। केंद्र सरकार के भूतल परिवहन मंत्रालय की एक और योजना है जो मदनपुर के बगल से आमस दरभंगा पथ जिसको कहते हैं, उससे भी ज़िले को फ़ायदा है। औरंगाबाद ज़िले में एक और नेशनल हाईवे है 120 जो नवादा से लेकर बक्सर तक जाती है। तो इस प्रकार आप देखेंगे कि सड़कों के मामले में चाहे वो ग्रामीण सड़क हो या राष्ट्रीय उच्च पथ हो, अम्बा से गया स्टेट हाईवे 101 मेरे प्रयास से यह भी परिणत हुआ 101 में, इसकी चौड़ीकरण की कार्रवाई भी शुरू है, मैंने प्रयास किया है। तो सिंचाई, स्वास्थ्य, शिक्षा, बिजली, सड़क, इन मामलों में औरंगाबाद ज़िले ने उत्तरोत्तर प्रगति की है। पचास वर्षों में काफ़ी अच्छी प्रगति हुई है। औरंगाबाद ज़िले के लोगों का लाइवलीहुड भी बढ़ा है, उनका स्तर बढ़ा है।
तो ये वर्तमान है और आपने बताया कि पृष्ठभूमि क्या थी। अब आप एक सांसद और गार्जियन के रूप में अगले दिनों में औरंगाबाद को कैसे देखना चाहते हैं या क्या होने वाला है?
देखिए, औरंगाबाद ज़िले में <clears throat> जिस तरह से दुनिया और देश आगे बढ़ रहा है, उसी प्रकार उसी की तुलना में उसके साथ साथ कदम से कदम मिलाते हुए औरंगाबाद का भी विकास हो भी रहा है, आगे भी होगा। जो पांच जो पैमाने होते हैं किसी भी इलाके के विकास के, सड़क, स्वास्थ्य, शिक्षा, बिजली, पानी, करीब करीब सिंचाई की एक समस्या जो पूरी हो जाएगी नॉर्थ कोयल की, तो लगभग हमारा ज़िला एक तरह से संतुलित हो जाएगा, सैचुरेट कर जाएगा। आगे तो विकास एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, इसका कभी कोई अंत नहीं होता।
अब इससे आगे बढ़ेगा तो हम ये चाहेंगे कि जो सड़क फोर लेन है वो सिक्स लेन हो, जो सिक्स लेन है वो एट लेन हो, एक्स्ट्रा और सड़कें बने, बन भी रही हैं। हम चाहेंगे कि यहाँ हवाई सुविधा भी यहाँ के लोगों को मिले, बिजली निर्बाध मिल ही रही है, शिक्षण संस्थाएँ और खुलें और क्वालिटी एजुकेशन की व्यवस्था इस ज़िले के अंदर हो। जैसे मैंने केंद्रीय विद्यालय खुलवाने की बात की, मेडिकल कॉलेज के लिए अपनी ज़मीन देने की बात की। तो यहाँ के विकास की जो गाड़ी है और उसकी जो गति है, उसकी प्रगति से, उसकी गति से मैं संतुष्ट हूँ। और इसी ज़िले के इसमें ज़िले के लोगों का बड़ा योगदान रहा है। औरंगाबाद ज़िला बहुत पॉलिटिकल ज़िला है, पॉलिटिकल रूप से यहाँ के लोग बड़े जागरूक हैं, इसलिए लोग अपने जनप्रतिनिधियों पर दबाव भी बनाते हैं, उनको सुझाव भी देते हैं, उनसे मांग भी करते हैं और उसी के आधार पर जनप्रतिनिधि अपना कर, अपने कर्तव्यों का निर्वहन करते हैं, जिसका का, यही कारण है कि औरंगाबाद ज़िले ने अच्छी प्रगति की है अपने पचास वर्षों की जो यात्रा है। और इसमें एक जो सबसे बड़ी समस्या थी विकास में, वो था नक्सलवाद का पनपना। औरंगाबाद ज़िले में नक्सलवाद के चलते विकास की गतिविधियाँ धीमी थी या थम जाया करती थी कुछ इलाकों में तो खासकर। उन दुरूह इलाकों में भी भारत सरकार की योजना एल डब्ल्यू ई के तहत सड़कों का निर्माण हुआ है, अभी भी हो भी रहा है। नक्सलवाद काफ़ी कम हुआ है। अब गाँव में भी लोग रात को आना जाना करते हैं, इसलिए जहाँ शांति होती है वहाँ विकास होता है, शांति ही विकास की कुंजी है। तो ये जो नक्सलवाद की भी जो समस्या थी, पिछले दस एक वर्षों में केंद्र सरकार ने जिस तरह से कदम उठाए हैं विकास के साथ साथ बाकी क्षेत्रों में भी, जिसका नतीजा है कि नक्सलवाद देश में भी कम हुआ तो औरंगाबाद ज़िले में भी कम हुआ। और अब कोई यहाँ अड़चन नहीं है, कोई बाधा नहीं है औरंगाबाद ज़िले के विकास को रोकने में। इसलिए यहाँ के विकास की गति से लोग भी संतुष्ट हैं, मैं भी संतुष्ट हूँ। यहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं, यहाँ के लोग खुशहाल हैं, एक दूसरे का सहयोग करते हैं और सब कोई मिलके औरंगाबाद ज़िले के विकास की गाड़ी को आगे बढ़ा रहा है।
बहुत धन्यवाद। तो आप थे सांसद सुशील कुमार सिंह जी, जो कई बातें रख रहे थे और जिन्होंने सारी बातें लगभग भूत, वर्तमान और भविष्य के बारे में कहा, औरंगाबाद के बारे में कहा, औरंगाबाद के लोगों के बारे में कहा। तो फिर हम हाजिर होंगे अगली कड़ी में किसी खास शख्सियत के साथ। तब तक दीजिए इजाज़त, नमस्कार।